लगबग सारे ही दर्शन सास्त्रियां, इतिहास कारां, आते संसार स्यासर दे माहरादा मनना है कि हर वड़ी तरास्ती दे बाद दुनिया बदल जानती है एकदम बदलाव अउंदे हैं, अबरप्ट रैडिकल चेंजिस जंग होंदी है जा जियो पॉलिटिकल ट्रास्फॉर्मेशन संसार दे नक्षे बदल दे, मुलका दे आपसी संबंध तालमेल बदल जान दे ग्रेज्वल शिफ्ट एडजेस्ट्मेंट्स होंदी हैं, वर्ड और्डर खुद नूरी कैलिबरेट करदा है तीजी संसार जंग दा केंदर हिंदुस्तान होवेगा जा हौंग कॉंग करोना काल दे बाद किस तरह दी होवेगी संसार दी सियासत आओ मार दे हाँ एक नजर वाहिगरू जी का खालसा वाहिगरू जी की फत्य की करोना करते नाल ही तीजी विशु जंग दा विगल वच्चु किया है की इसदा केंदर हिंदुस्तान ता नहीं एक पासे चीन दियां फोजां हिंदुस्तान दियां सीमावा ते कबजा करके बैठी हैं पारी पर कम मशीना नाल मौर्चा बंदी कर रही हैं हिंदुस्तान ने वी आपनियां फोजां उना दे मुकाबले तैनात कर देती हैं पर पाकिस्तान नो घर में घुसके मारेंगे एदा दावा करन वाले घर में घुस चुके चीन नाल गलबात कर रहे हैं दूजे पासे नेपाल नेवी हिंदुस्तान नाल सीमा विवाद दाचे ठाक खोल लेया है पाकिस्तान अते नेपाल चीन दे खेमेविच हन बाकी दे किसे भी परोसी बुल्क नाल हिंदुस्तान दे संबंध ठीक नहीं हन ये जन्क दे हालाक बंधे हान ताँकि हिंदुस्तान इकला पहर जावेगा हलाकि अमेरिका दे सदर डोनाल टरंप ने हिंदुस्तान चीन विछकार विचोलगी करन दी सहमती प Ogटाई है पर उस दी विचोलगी के होजही होवेगी जो आप चीन नाल दो दो हथ करन लई त्यार बैठा है खैर अमेरिका ने करोना नो लेके चीन नो केरना शुरू कर दिता है अमेरिका ने कई चनादियां रोका लाके चीन दे करोना हमले दी पाजी मोरनी शुरू कर दिती है एह सिलसला संसार नो किस अनजाम तक ले के जावेगा औउन वाला समाही दसेगा पर जो गल्पक्की है कि करोना ने संसार बदल देता है ना उस समबंद रहे ना ही आर्थिकता ना उपहल रही अते ना ही मान सकता जल्दी ही असी होर भी तब्दिलियां देखांगे इही है अज्दा पखदा मसला इसे ते सारे संसार दे दर्शन शास्त्री इति हासकार अते संसार से आसर दे महर चर्चा कर रहे हैं इसे विशेते कोमांत्री मसलियां दे महर स्टिवार्ट पैट्रिक, स्टिफन एम वॉक, रिचार्ड एन हास, जी जॉन इकनबेरी, डाक्टर एंडरी कौर्टी नौ अते दर्शनिक सलावोस जीजेक दिराय असी सांजी करांगे कि हुझ ही होवेगी आउन वाली संसार दी स्यासत लगबग सारे ही दर्शन शास्तियां इतिहास कारां आते संसार स्यासत दे महराजा मनना है कि हर वड़ी तरास्ती दे बाद दुनिया बदल जानती है एकदम बदलाव आउन्दे हैं जंग होंदी है जहां जियो पोलिटिकल ट्रास्फॉरमेशन संसार दे दक्षे बदल दे मुलका दे आपसी संबंध तालमेल बदल जान दे ग्रेज्वल शिफ्ट एजजेस्ट्मेंट्स होंदी हैं वर्ड और्डर खुद नू री कैलिबरेट करदा है इतिहासकार जॉन एम बेरी जिसने 1918 दे स्पैनिश फ्ल्यू दे खास खोज कीती है ने चिंता प्रक्टाई है कि कुछ देशां विच उत्थों दे लीड़ना दी गल्ती करके बहुत सारियां जाना जान गिया ट्रेलर असी देख चुके हैं कि वे चीन ने करोना वाइरस दी हकीकत नू लुक वया दुनिया नू गुम्रा हकीका अमरीका अते हिंदुस्तान वर्गिया ने विग्यानिक सोच ही नही दिखाई ज़त सारा संसार शोशल डिस्टेंसिंग कर रहा सी ए जफियां पाके एक दोजे दी आओ भगर्दा जश्न मना रहे से ना हलाद दी गंभीटा ली समझ सी ते ना ही इंतजामाद दी मुस्ते दी नतीजा सब दे सामने है चार घंटेयां दे नोटिस दे लागडाउन करके आवाजाही दे साधन ठप करके किस तरह प्रवासी मजदूरानों सडकांते मरनली मजबूर कीता गया जड़ समिक ट्रेना चलाइयां गया उस वक्त भी बेंच दामी सदके लोकानों उखे मार देता गया योरप दे 1346 तो 1333 तो दे बदनाम प्लेग एपिडेमिक बलैक डेथ काल दे बाद किस तरह समाजक, सांस्किर्टिक, आध्यात्मक, आर्थक अधे टेक्नलोजिकल बदलावाए किस तरह योरोपियन रिफॉर्मेशन दे सहलाब ने योरप बदलेया से जे उन्हा हलाता नाल तुलना ना भी करिये तावी अज दे दिखाई दे रहे पोटेंशियन लॉंग टर्म नतीजे कट महत्वपूरन नहीं है 1930 ग्रेट डिप्रेशन ताक की नतीजा रहा सारे संसार विच आम लोकानिया तकलीफां विच वाधा होया आर्थिकता चर्मरा गई समाजक आर्थक गैर बराबरी वधी समाजक गुसे विच वाधा होया अत्वात वध गया इसे लिए हरवर्ड युनिवर्सिटी विच कुमांतरी मसलियां दे महर प्रोफेसर स्टिफन एम वाल्ट दी चिंता है कि स्यासत दान महा मारीदा फाइदा उठाऊंगे तानाशाही सोच वाले मुल्क राष्टरवाद देना आते आर्थक सुरख्या देना आते सत्तागा केंदरी करण करणगे स्वदेशी नों तर्जीह देनगे राष्टरवाद वधेगा स्टेट दी ताकत वधेगी पर कुमांतरी करण कमजोर होएगा पैंडमिक दे बहाने सरकारा उठ ताकता हासल कर लेंगे जिसनों बाद विच उठ चढ़ना नहीं चहूंगे इसे तरह ताकत दा केंदर पश्चिम तों बदल के पूरवाले पासे रू सरकेगा पर नाल ही स्टीफन खबरदार करदा है कि जेकर अजहा हुंदा है जेकर संसार ते पूरव ती दुनिया हावी हुंदी है तां ताना शाही बिटीदा बोल बाला होएगा अटे आउन वाले समय विछ दुनिया समाज़ अपनिया मौलिक आज़ा दी खुशाली अटे वाता वरण दी संभालतों वाजी रहेगी रिशूजिया परवासिया शर्णार्थिया दीया समस्यावा वधन गिया खाना जंगी दा दौर वधेगा पर दूजे पासे रिपबलिकन अटे विदेशी मावलिया दे माहर रिचर्ड अन हास जो की अथारिटरियनिजम दे समर्थकन दे मताबक कुल मिला के हालात वधिया होंगे अथारिटरियनिजम ताना शाही फाइदे मन धोवेगी सरकारा लोका नो आर्थक मदद देंड़ गिया लोका विच ऐसे हमती घटे गी समाजक खलकिया विच सरकार नो ज्यादा समर्थन मिलेगा इस नाल सिविल लिबर्टरीज अथे सियासी आंदोरन खतम होंगे इस नाल खेत्री पंधर तो लेके कौमी पंधर अथे कौमांत्री पंधर तक सर्योग दी लोडवी बढ़ेगी दूजी गल जो हास कहनदा है वो ए कि इस पैंडेमिक नाल संसारते ज्यादा फरक नहीं पहना बस जो ट्रेंड पहला ही चल रहा है उस दी रफतार तेज हो जावेगी जिस तरह अमेरिका दी लीडर्शिप नेतागिरी पहला ही कट रही है गलोबल कॉपरेशन विच पहला ही कमी आ चुकी है वड़ियां ताक्तां विच असहमती दा महौल पहला ही बन चुकी है सी इस विच वाधा ही होवेगा रफतार तेज होवेगी अमेरिका चीन विचकार दी नवी कोड़ वार इसे दा ही नतीज़ है दखन कोरिया दे जनमे जर्मन दार्शनिक ब्योंग चुलहन ने मशहूर स्पैनिश अखबार एल पाइस विच एक लेख विच ता दावावी कर दिता है कि पूरब ने जंग जित लई है उस दे मताबक एशियन मुलक जापान, खोरिया, चीन, हांकांग, ताइवान जा सिंगापुर जिना दी तानाशाही मान सकता है जो उना नो उना दी कन्फूशियस संस्कृतितों मिली है जित्थे लोग कट बागी हैं, योरप तों ज्यादा आग्याकारी हैं ओ उस स्टेट विच विश्वास कर दे हैं उत्थे रोज मरादे जिन्दगी ज्यादा संगठित है उस दे मताबक डिजिटल सर्विलेंस करके एशियन्स ने करोना भी लड़ाई जित लई है वो थाली खड़का के कहनदा है कि एशिया वे लड़ाई सिर्फ वाइरियलोजिस्ट, एपिडेमिलोजिस्ट वल्लों नहीं लड़ी जा रही बलकि कम्प्यूटर साइन्टिस्ट, आते वड़े पदरते डाटा स्पैसलिस्ट वल्लों लड़ी जा रही है हिंदुस्तान दा अरोग्य से तु वी यही हतियार है जो असल विद डिजिटल पॉलिस स्टेट मॉडल है डिजिटल सर्वेजन्स दा तरीका है तानाशाही स्टेटा इसनो आपनी सफलता दस रहे हैं महरादा मनना है कि सरकारा दे वद्दे तानाशाही रवये भी पारी कीमत चुकाउनी पैनी है इसनाल डेमोक्रेटिक नाम खतम होंगे इसलिए साल्वेनियन दार्षनिक सलावोज जीवेग नो डर है कि आउन वाले समय विच लोग तंत्री मुलका नूवी तानाशाही इंफेक्शन लग सगदा है मनुख्य चेहरे दी ओट विच नमी तरादी बरबरता पैदा हो सकती दुख अते सहानभूती प्रगट करदे हुए सुरुख्या अते भलाई दे नाते नारिकां दी आजादी खुहन वाले गैर मनुख्य कानून ल्यांदे जानगे पर उदार कुमांतरी वाद दे हिमायती जी जॉन एकनबेरी ने उमीर नहीं छड़ी है उननारा कहना है कि ठीक है कि पविक विच असी वड़ियां ताकता दी खहबाजी देखांगे खिंद्या होया अते हिंसानाल परया होया संसार भी देखांगे पर चंगी गल होएगी कि बहुत सारे मुलकादा आपस विच सहयोग भी वदेगा इस उननारी आपनी सुरख्या अते खुशाली लिए जरूरी भी होएगा इसे लए संभावना है कि लोकतंतरी तबका आपने दाइरे तों बाहर निकलके इक नमे व्यवहारक कुमांतरी करनवल वदे कुमांतरी सहयोग मजबूत होवे कुमांतरी संस्थामादा रसूख वदे इसे लए बहुत संभाव है कि मसलिया दे मिल्टरी हल अते आर्थिक खैवाजी वधन दी बजाए गर बात राही मसलिय दा हल लबन दी इच्छावी वदे इसे लए दा सॉबनेटी वार्ज रीकंसाइलिंग अमेरिका विद दी वर्ल्ड दे लेखक अदे विदेशी मामलियां दे महर स्टिवार्ट पैटरिक ने अमेरिकन केमे नू सलाह देती है कि जेकर अमेरिका दुनिया दी अगवाई दी आपने जिमेवारी नू छड़ेगा ता होर कोई साम लवेगा उसने मताबक एक ट्रम्प दी नीतिया दाही नतीजा है कि वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन अदे युनाइटे नेशन से विच चीन ने आपनी कुस्पैट वधाई कुल मिलाके दो तिरां डेमोक्राटिक फोर्स अथे अथारिटेरियन फोर्स लोगतंत्री ताक्ता अथे तानाशाही ताक्ता दी रसाकर्शी दी रफ्तार तेज हो चुकी है इसलामी मुल्क भी आपने कुमांत्री संगठन और्गनाइजेशन अफ इसलामिक कंट्रीज ओ आईसी दी पूर्मिका वधाऊं विच जुट चुके हैं एनरजी फैक्टर भी पविख्री दुनिया निरधारत करेगा आउन वाले साल डेड़ साल बहुत महत्वपून होंगे अमरीका निया नॉम्बर निया चोना यूरोपियन यूनियन विच फ्रांस जर्मन दी पोजीशन दसेगी उन्ट किस करवट बैठेगा बाकी ताउगे बिजनसमेन वारन बफे मताबक समुन्दर दिया तेज लहरां दे गुजर जान दे बाद ही पता चलता है कि कौन किस तरह दी तारी ला रहा है अजादी दे आशका नू नजर खोल के रखनी चाहीदी है तन्वाद वाहि गुरू जी का खालसा वाहि गुरू जी की फते है